सभी को नमस्कार। आज का हमारा पाठ है बाल गोविंद भगत और इसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। साथ ही हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पर भी चर्चा करेंगे, तो देखते रहिए वीडियो को अंत तक। बचपन में जो लेखक है वह खुद पर गर्व करता था, बहुत गर्व करता था। क्यों करता था? क्योंकि वह एक ब्राह्मण था। ब्राह्मण ही ब्रह्म को जानता है और लेखक भी पक्का ब्राह्मण बनने के लिए ब्रह्म को जानना चाहता था, इसलिए वह रोज संध्या करता, गायत्री का जाप करता, धूप हवन करता, तिलक लगाता था और सभी ब्राह्मणत्व के कार्य वह करता था। पाठ में बाल गोविंद भगत मंझले कद के व्यक्ति हैं। उनका रंग गोरा है और उनकी उम्र जो है साठ वर्ष है। वे दाढ़ी या जटा नहीं रखते हैं। लेखक उनका बहुत सम्मान करता है और उनका चेहरा हमेशा सफ़ेद बालों में चमकता रहता है। शरीर पर वो उतने ही कपड़े पहनते हैं जितना शरीर को ढकने के लिए ज़रूरी हो। साथ ही कमर में एक लंगोटी भी बांधते हैं, टोपी पहनते हैं, काला कंबल भी ओढ़ते हैं और माथे पर एक चंदन का तिलक लगा करके रखते हैं। गले में तुलसी की जड़ों की माला पहना करते थे। बाल गोविंद भगत कबीर जी को काफ़ी मानते थे और कहते थे कि जो भी कुछ दिया हुआ है वह सब कबीर जी का दिया हुआ है। कार्तिक मास में बाल गोविंद भगत की प्रभाती शुरू हो जाती थी। प्रभाती क्या होती है? सुबह सवेरे गाए जाने वाली प्रार्थना। और यह प्रभाती कार्तिक मास से शुरू होकर के फाल्गुन मास तक चलती रहती थी। वे सुबह अंधेरे में उठते, गांव से दो मील नदी पर स्नान करने जाते और वापसी में गांव के पोखर यानी तालाब के ऊंचे स्थान पर अपनी खंजड़ी बजाते हुए गीत गाया करते थे। और उनके जो गीत होते थे अपने आसपास के वातावरण को भुलाने के लिए काफ़ी होते थे। जब माघ की सर्दी आती थी तो उनके गीत में इतनी उत्तेजना आ जाती थी कि उन्हें पसीना आने लगता था, लेकिन सुनने वालों को शरीर ठंड के कारण कपकपा रहा होता था। पाठ में ही एक महत्वपूर्ण घटना घटित होती है। जो उनका पुत्र था वह बीमार था और दिमाग से कमज़ोर था और उसकी मृत्यु हो जाती है। मृत्यु पर भी वह रोना धोना नहीं करते हैं, बल्कि कहते हैं कि आत्मा का परमात्मा से मिलन हुआ है, इसलिए मृत्यु पर उत्सव मनाया जाना चाहिए।
पुत्र की मृत्यु के पश्चात बाल गोविंद भगत ने जैसे ही श्राद्ध की अवधि पूरी होती है, अपनी पुत्र वधु को उसके घर भेज दिया और उनकी जाति में पुनर्विवाह की अनुमति थी। वे अपने घर में विधवा जो जवान है उसको रखना नहीं चाहते थे और वे चाहते थे कि उसकी अच्छे घर में शादी हो जाए। बाल गोविंद भगत हर वर्ष गंगा स्नान पर भी जाया करते थे। गंगा स्नान के बहाने उन्हें संतों के दर्शन हो जाते थे। गंगा उनके गांव से तीस कोस दूर थी, जहां जाने में चार पांच दिन लग जाते और घर से खाना खाकर चलते, घर आकर ही कुछ खाया करते थे। उनके अनुसार यदि वे साधु हैं तो साधु को कहीं आते जाते समय खाने की आवश्यकता है, क्या आवश्यकता है, यह कहते थे। और यदि वे गृहस्थी हैं तो गृहस्थी को भिक्षा मांगकर खाना अच्छा नहीं है, इसलिए दोनों कारण से ही वह घर पर खाना खाया करते थे, लेकिन पानी जरूर मांग करके पी लिया करते थे। और पाठ की बात करें, कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर अगर हम चर्चा करें तो बाल गोविंद भगत को आदरणीय व्यक्ति मानता है यहाँ पर लेखक। और लेखक ब्राह्मण था, जबकि बाल गोविंद भगत एक तेली थे और उस समय तेली समाज को अच्छा नहीं समझा जाता था। फिर भी बाल गोविंद भगत सबकी आस्था के कारण थे। लेखक ने पाठ में यह बताया कि वास्तव में वह साधु थे, गृहस्थी में रहते हुए भी साधु का जीवन जिया करते थे। साधु की पहचान उसका पहनावा नहीं होती, अपितु उसका व्यवहार होता है। और बाल जीवन बाल गोविंद भगत की बात करें तो वह मोह माया के जाल से दूर रहने वाले व्यक्ति थे। उनके अनुसार जो भी देता है वह मालिक देता है और इसीलिए वो अपने खेतों की पैदावार कबीर मठ में पहुंचा देते थे। बाद में प्रसाद के रूप में जो मिलता था उसी से अपना जीवन निर्वाह कर लिया करते थे। पुत्र की मृत्यु पर भी पुत्र वधु से सभी क्रियाक्रम करवाए जाते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया था। समाज में प्रचलित मान्यताओं को नहीं मानते थे। उन्होंने पुत्र वधु को पुनर्विवाह के लिए उनके घर भेज दिया था और अपने निजी स्वार्थ के लिए कभी भी काम नहीं किया करते थे और अंत तक अपने बनाए हुए नियमों में विश्वास किया करते थे। क्यों ऐसा क्यों था? क्योंकि उन्होंने आत्मा को जो है उसका वास्तविक आत्मा का रूप है उसे पहचान लिया था और उनका यही सोचना था कि आत्मा का परमात्मा से मिलन हो जाता है जब व्यक्ति को मृत्यु प्राप्त हो जाती है।
अगर हम बात करें तो यहाँ पर बाल गोविंद भगत जो है पाठ का प्रमुख चरित्र है और उनका व्यक्तित्व एक साधु जैसा है और हालांकि वह साधु नहीं है। उनके चेहरे पर सफ़ेद बालों के कारण काफ़ी तेज लगता था। उनकी वेशभूषा के बारे में हम बात कर चुके हैं। अगर व्यवसाय की बात करें तो वे एक किसान थे और अपने खेत में धान की फसल उगाया करते थे। कबीर के वो भगत थे। गृहस्थी में रहते हुए साधु जीवन को व्यतीत करते थे। कबीर जी की सभी शिक्षाओं पर अमल किया करते थे। मधुर गायक भी हैं वो, क्योंकि हमने देखा कि वो गाना गाया करते थे तो उनको पसीना आ जाता था ठंड में भी। और बाल गोविंद भगत का संगीत ऐसा था कि सबको झूमने के लिए मजबूर कर देता था। साथ ही वह संतोषी वृत्ति के व्यक्ति भी थे और मोह माया से दूर थे। सामाजिक परंपराओं के विरोधी वह थे। अगर हम इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की बात करें जिसमें प्रश्नोत्तर भी आ जाते हैं, तो कुछ जो प्रश्न हैं बहुविकल्पी प्रश्न मैं आपको बता देती हूँ। बाल गोविंद भगत किस विधा का पाठ है, यह भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो यह रेखा चित्र के रूप में लिखा गया है। बाल गोविंद भगत कैसे कद के आदमी थे, तो वह मंझोले कद के आदमी थे। बाल गोविंद भगत कितने वर्ष के ऊपर के रहे होंगे, तो वह साठ वर्ष के ऊपर के रहे होंगे। बाल गोविंद भगत के मस्तिष्क पर कैसा चंदन लगा रहता था, तो रामानंदी चंदन उनके मस्तिष्क पर लगा रहता था। बाल गोविंद भगत कबीर को क्या मानते थे, तो वह कबीर को साहब माना करते थे। इसके अलावा भी मैंने आपको जो इसके सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जो हमारे बहुविकल्पीय प्रश्न आते हैं एग्जाम में, उनके वीडियोस बनाए हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के सर्च कर सकते हो। इसके साथ ही मैं आपको एक प्रश्न और बता देती हूँ कि मृत बेटे को भगत ने चटाई पर कहाँ लिटाया, तो उन्हें आंगन में लिटाया गया था। बाल गोविंद भगत की मृत्यु किस कारण से हुई थी, दिल का दौरा पड़ने से उनकी मृत्यु हुई थी। और बाल गोविंद भगत गंगा स्नान करने किस साधन से जाया करते थे, तो पैदल वह जाया करते थे।